एक लाइन बहुत प्रसिद्ध है ताकत और प्रतिष्ठा बढ़ती है तो अपने साथ बड़ी जिम्मेदारी लेकर आती है इसी तरह जब किसी की जीत होती है तो जीत भी अपने साथ विनमरता और सहिन शीलता लेकर आती है और स्ट्रेलिया क्रिकिट टीम छे बार की संब्मान कर रही थी मैच के बाद ऑस्ट्रेलिया के एक खेलाडी के ऐसी तस्वीर सामने आई जो ना सिर्फ क्रिकिट का अपमान है बलकि करोडों क्रिकिटट एप्रशंस को की भी पैस्दित है विश्व विजेता बनने के बाद आउस्चेलियाई खिलाडियों ने मैदान में दर्शकों के सामने कुछ इस अंदाज में जीत को सेलिबरेट किया मैदान पर ट्रॉफी के साथ आउस्चेलिया के खिलाडी बेहत खुश नदर आ रहे थे लेकिन ये तस्वीर है तो सिर्फ दुनिया को दिखाने के थी विश्व कप ट्रॉफी के साथ आउस्चेलिया क्रिकेट टीम ने क्या हश्र किया उसके असली तस्वीर तो मैदान के बाहर सामने आई पैरो तले वर्ड कप की ट्रॉफी जीत के बाद आउस्चेलिया का घमंड आउस्चेलिया टीम ने किया क्रिकेट का अपमान हाथों में बियर की बोतल गले में वर्ड कप का मेडल और पैरों की नीचे वर्ड कप की ट्रॉफी ये है आस्ट्रिला के खिलारी मिचल मार्श मिचल टीम के स्टार क्रिकेटर है लेकिन उन पर जीत का ऐसा नशा चड़ा कि उन्होंने विश्वकप की ट्रॉफी को अपने पैरों के नीचे रख दिया मिचल ने ऐसा करने से पहले एक बार भी नहीं सोचा कि इस ट्रॉफी को जीतने के लिए उनकी टीम ने फिश्टे डेड़ महीने से कितनी महिनत की थे सबसे हरान करने वाली बात ये है कि ऑस्चेलियाई टीम के बल्लेबाज मिचल मार्श ने ये तस्वीर अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट की है शायद मिचल दुनिया को ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि ये ट्रॉफी उनके पैरों के लायक है और उनके लिए सिर्फ जीत माने रखती है ट्रॉफी नहीं ऑस्चेलिया एक खिलाली के सुरुख से पूर्ड क्रिकेटर भी गुस्से में दोनों कंट्रीज के तना थोड़ा कल्चर को समझना पड़ेगा कि वो कहां से आते हैं हम कौन हैं हम कहां से आते हैं बहुत सारी चीज़े ऐसी हैं जिनको हम बिलकुल I mean we take offense थोड़ा सा इंसल्ट के रूप में हम महसूस करते हैं ये तो आप काम करी नहीं सकते पर उनके लि लाड़ी घम में डूप गए हैं वो इस ट्रॉफी को जीतने के बाद ऑस्ट्रेलिया के मिचल मार्श ऐसी हरकत करेंगे खुद ऑस्ट्रेलियाई फैंस ने भी नहीं सोचा होगा मिचल क्रिकेट के बैड बॉइ हैं 2019 में ऑस्ट्रेलिया में एक मैश के दोरान आउट होने पर उन्होंने गुस्टे में दिवार पर अपना हाथ मार दिया था जिसकी वज़े से उनके हाथ में चोटा गई थी और उन्हें टीम से बाहर भी होना पड़ा था जीत के घमंड में मर्यादा भूलने की और शेलियाई टीम की पुरानी आदत है ये तस्वीर याद है साल 2006 में जब ऑस्टेलियाई टीम ने चैंपियंस ट्रॉफिज जीती थी तब कप्तान विकी पॉंटिंग ने ततकालीन बीसी से अधक्ष को पीछे से धक्का देकर मंच से हटा दिया था उस वक्त भी कप्तान विकी पॉंटिंग के अलवजना हुई वर्ड कप की ट्रॉफिज जीतना हर किसी का सफना होता है जाहिड है और शेलियाई खिलारियों का भी सपना होगा लेकिन इसकी कद्र उन्हें नहीं है किसी जीत या फिर जीत के बाद मिली ट्रॉफी की कद्र क्या होती है और श्चेरियाई खिलाडियों को भारस से जीखना चाहिए 1983 का विश्वकप जीतने के बाद कपल देव ने ट्रॉफी को अपने सिर पर रख लिया था ट्रॉफी को सिर पर रखने का मतलब है वो ट्रॉफी किसी भी चीज से उपर है पिशले साल फुटबॉल वर्ड कप जीतने के बाद अरजंटीना के कफ्तान लियोनेल मेसी तो ट्रॉफी को अपने बगल में लेकर सो गए थे मानो वो इस ट्रॉफी को हमेशा अपने साथ रखना चाहते हैं लेकिन आस्टेलिया के खिलाडी मिचल मार्श ने जिस तरह से विशो कप ट्रॉफी का अपमान किया वो खेल भावना का भी अपमान है हर खिलाडी के सर का ताज होता है वल्ड कप उसकी सालो की तपस्या का इनाम होता है वल्ड कप एक ऐसा खिताब जिसके लिए सालो साल खिलाडी मेहनत करते हैं और लड़ते हैं मैदान पर ताकि एक दिन वो वोल्ड चैंपियन बन पाए आस्ट्रेलिया की टीम ने वाल्ट कप जीत तो लिया लेकिन अगले ही पल उसके उपर पैर रखकर ये दिखा दिया कि भले ही वो विश्मी जेता बन गे लेकिन इस सम्मान को जीतने की हगदार उकता ही नहीं थी कैमरे परसंट शंकर्शनमली के साथ किरन चोपरा सी मीजिया एंदबाद